आज हम बात करने वाले हैं 11th Bipartite के बारे में और अगर 11th Bipartite, 10th Bipartite की तरह 15% पे ही साइन होता है, तो बैंक क्लर्क और बैंक प्यों की नई पेस्केल क्या होगी? आज हम देखने वाले हैं 10th Bipartite के अंदर जो formula यूज किया गया, उसके बारे में चर्चा करेंगे कि 15% increase over pay slip cost इसका क्या मतलब होता है, उसमें से 2% basic और DA पे दिया गया load factor और इसी formula को लगाकर 11th BPS में नई पेस्केल, bank clerk और bank p.o की क्या होने वाली है? साथ ही हम चर्चा करेंगे क्या banks के लिए CPC लगाया जाना चाहिए? अगर नहीं तो इसका क्या solution है? मैं जादा टाइम नहीं लूँगा और आपको पहले ही बता दूँगा कि अगर 10 BPS में जो formula लगाया गया है, वही formula, वही percentage 11th BPS पे लगाया जाए, तो एक bank clerk की salary basic pay scale क्या होने वाली है? जो starting basic पहले 13,075 है, वो 11th BPS के बाद में 19,400 हो जाएगी दोस्तों, यह हमने कैसे calculate करा? वो आगे आपको ज़रूर बताएगे. इसी तबरकार, bank payo की pay scale जो 10th BPS में 23,700 से शुरू होती है, वो 11th BPS में 35,180 हो जाएगी. अब इसको calculate करने के लिए जो formula लगाया गया है, उसको समझना ज़रूरी है दोस्तों. 10th BPS में क्या हुआ? कि 15% जो increment दिया गया, वो wage bill पे दिया गया. जो दोस्त नए हैं, जिन्होंने bank नया जॉइन किया है, उन लोगों के लिए formula, उन्हों ही जरूर समझना चाहिए, कि wage bill की cut-off date उन्होंने रखी 31st March 2012. इसका मतलब यह है कि सभी bankों में जितना खर्चा staff को तंखा देने पे हो रहा है, और उसके अलावा जो facilities देने पे हो रहा है, उसको wage bill कहा गया है, और 31 March 2012 को जो खर्चा था, उसका 15% IBA ने ओफर किया, 31 March 2012 को कुल मिलाकर 31,503 करोड था, जिसमें से officers का 16,000 करोड लगबग और workman का लगबग 15,000 करोड था, तो इसका 15% कुल 4,725 करोड, अब इस प्रकार का वेतन समझोता, एक तरह से पुराने अगर वेतन समझोता को देखा जाए, तो यह पहली बार ही ऐसा हुआ, इसके अंदर जो focus किया गया, वो सीधे bank के खर्चे पिकिया गया, यहाँ employee को मिलने वाले पैसे पे ध्यान नहीं दिया गया है, सीधे सिर्फ यही ध्यान दिया गया है कि अगर वेतन समझोता होता है, तो bank को कितना और खर्चा देना पड़ेगा, और 15% तो overall IV ने दिया है, लेकिन अगर gross salary पे increment देखा जाए, तो 10th BPS में सिर्फ 12.2 से 12.8% ही increment मिला है salary पे, जो formula यूज किया गया, वो बहुत simple था, एक पर जल्दी से देख लेते हैं, जो DA merge किया गया, वो 60.15% था, उसके अलावा 2% का load factor दिया गया था, जिसके अंदर basic और 31 March 2012 को DA उनको calculate करके, उसका 2% basic में दिया गया, अगर clerk की बात करें, जो starting basic थी 7,200 उसमें पहले DA merge किया गया, फिर 2% load factor दिया गया, उसके इसाब से जो नई basic तयार हुई, वो 11,765 हुई, और officers के लिए भी जो starting basic पहले 14,500 थी, उसमें DA merge करके, और 2% load factor calculate किया गया, और उन्हें add करके, जो new basic RIV, वो 23,700 रुपीज थी, अभी तक जो भी IB और UFBO के बीच में, जो भी अभी तक वार्टालाप हुई है, जो भी meetings हुई है, उसको देखके यही लग रहा है, कि इस बार भी वेतन समझाता, कहीं ना कहीं, टीम वही है, efforts, strategy वही है, तो result भी obviously वही होना है, तो अगर यही formula 11 BPS पे लगा, और 15% पे waste settlement sign हुआ, तो new pay scale इस तरह से arrive की गई है, दोस्तो, DA merger के उपर बात होई चुकी है, IBM अपना offer दिया है, कि October 2016 को जो DA था, वो merge किया जाएगा, जो कि 45.5% है, वही load factor, basic और DA, as on March 2017, पिछली बार मार्श 2012 लिया गया था, जो कि 63% DA था, अब इस बार पूरे 5 साल अगर आगे बढ़ाएं, तो मार्श 2017 को जो DA था, 46.9%, उसे basic में जोड कर, उसका 2% calculate करके, load factor दिया जाएगा, DA rate, जो है, percentage per slab, उसके बारे में भी discussion हो चुका है, जहां पहले 0.10% per slab DA दिया जाता था, उसको घटा कर 0.07% per slab किया जाना तै है, और अगर यह हुआ दोस्तो, तो जो नया DA rate होगा, वो 5.18% ही रह जाएगा, क्योंकि जो remaining slab's है, 455 slab's तो मर्ज हो जाएगी, remaining 74 slab's है, जिनके according जो नया DA बनेगा, वो 5.18% बनेगा, तो इस इसाब से जो new pay scale होने वाली है, वो bankler की 19,400 से लेके 46,805 तक जाने वाली है, इसमें 2 advance increment add कर लिए गए है, और वहीं bank P.O. की जो pay scale है, वो 35,180 से लेके 62,380 तक जाने वाली है, वहीं उसके side में अगर आप देखेंगे दोस्तों, तो government clerk और एक government officer यानि की जो central pay commission के अंदर आते हैं, उनकी salary, उनकी pay scale काफी comparatively काफी जादा है, अब हम bank bipartite और CPC को compare करते हैं, grade pay 2400 यानि की lower division clerk को मिलने वाली जो grade पे है और उसके according जो salary बनती है, उस 7 pay commission के according, X, Y, Z, तीन अलग-अलग cities के criteria के according, 24%, 16%, 8% HR के हिसाब से लगबग 37,000, 33,000 और 31,000 के around ये salary बनती हैं, और अगर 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 अपन इन तीनों का average लें तो एक average salary अगर हम देखें, तो LTC को मिलने वाली average salary कहीं न गई around 33,700 रुपीज है, वहीं bankler की होने वाली salary, 11 by per time के बाद में, तीन अलग-अलग अचारे की category जो है, उसके according, gross salary जो 10th by per time में दी जारी है, 23,000 के around है, वो है, और अगर वही 15% पे वे settlement होता है, तो ले दे के salary पे सिर्फ 12% का ही increment मिलेगा, इसके according, जो 11 BPS में gross salary है, वो कहीं न गई 26,000 के around है, तो दोस्तों आप फर्ग देखिए, वहाँ 33,500 है, और यहाँ 26,000 है, bank clerk की salary में इतना जादा difference है, तो PO और officer को compare करेंगे, तो difference कहीं जादा है, तो सवाल यही है कि क्या bipartite CPC को touch कर सकता है, अगर 12% जो at present 10 BPS का जो formula रहा, और वही जो 11 BPS में होने वाला अगर वही रहा, तो gross salary सिर्फ 26,000 है, लेकिन अगर यह increment 40% होता है, या फिर 45% होता है, तब जाकर अपन CPC को touch कर सकते है, और इतना percent increment आप सभी जानते हैं दोस्तो, possible ही नहीं है, तो क्या bipartite CPC को touch कर सकता है, नहीं कर सकता, तो अब इन problem का solution क्या है, solution है, सबसे पहला है कि percentage के उपर negotiation करना, associations को, union को सबसे पहले बंद करना चाहिए, percentage में discussion करने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि percentage अगर 15 से 45 भी हो जाए, यानि 3 गुना भी हो जाए, तब भी bank clerk की salary CPC के clerk के मुकाबले कमी रहने वाली है, और officer के अंदर ये difference और भी जादा है, तो दूसरा एक discussion जो आज कल काफी बार देखा जा रहा है, कि bankers को भी pay commission के अंदर में include करना चाहिए, तो क्या ये possible है, देखा चाहिए तो ये भी possible नहीं, क्योंकि associations, unions इसके लिए कभी राजी नहीं होगी, उनका काम तभी चल रहा है जब union है, और अगर bankers को pay commission में include कर दे जाएगा, तो उनका तो उनकी दुकान ही बंद हो जाएगी दोस्तों, तो ये भी चीज समभव नहीं है, बात सिर्फ इतनी होनी चाहिए, कि percentage पर ना बात करके union कुछ सिर्फ इस बारे में fight करना चाहिए, कि हमें जो salary चाहिए, वो at par CPC के साब से चाहिए, ना CPC में include करना चाहिए, लेकिन उसके at par, इससे union भी रह जाएगी, और कहीं ना कहीं salary में बढ़ने के chances भी बढ़ जाएगे, तो इसी तरह से हमें associations को, union को support करना पड़ेगा, उन्हें ये message देना पड़ेगा, कि bankers को अभी कोई जल्दी नहीं है, दोस्तो जल्दी करेंगे तो हो सकता है, एक बार फिर वही, जो 10th BPS में वहाँ, वही repeat हो जाएगा, और वही 15% salary मिल जाएगी, इससे बढ़िया, union को ये message देना चाहिए, कि हमें कोई जल्दी नहीं है, आप time ले, लेकिन बिना लड़ा तो इससे लाइक करें, शेर करें और हमारे चैनल डैनिक पोर्टल को सब्सक्राइब करें, थैंक ये